बस भाजपा, वो डंका बजा रहा है भाजपा, दुनिया में डंका बजा रहा है Modi.
आज पुतिन ने भी तारीफ की है Modi जी की।
बस Modi ही चाहिए और कुछ नहीं।
Modi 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 Modi. शेर हमने पाला है, यानी Modi जी शेर है, तो उसको हमने आगे बढ़ाया तो उसको तो महंगा पड़ेगा थोड़ा, पर गधे लाएंगे तो गधे तो फिर सस्ता पड़ेगा, फिर गधे की सवारी करनी पड़ेगी तुमको।
सबको मालूम है, पूरे विश्व में मालूम है, किसी को बोलने की जरूरत ही नहीं किसकी सरकार आएगी Gujarat में।
नाम तो बता दीजिए।
नाम एक ही नाम अमर है, नरेंद्र दामोदर दास Modi, और कुछ भी नहीं।
भाजपा सरकार ही चाहिए, भाजपा सरकार का अच्छा काम है, भाजपा सरकार ही बरोबर है। और ये जो महंगाई है, लोगों के खर्चे बढ़ गए हैं, जानबूझ के खर्चे ज़्यादा कर रहे हैं, उसकी वजह से महंगाई है, बाकी कोई महंगाई नहीं है।
Modi है तो मुमकिन है, ये सारा इतना सारा डेवलपमेंट किया है, ये Modi जी के बगैर मुमकिन नहीं है।
बस Modi Modi और Modi ही चाहिए, उसका कोई जवाब नहीं है। हाँ, Modi है तो मुमकिन है।
आपका क्या नाम है?
रुपेश जायसवाल।
किसकी सरकार चाह रहे हैं इस बार?
भैया Modi जी से बेहतर तो कोई नहीं कर सकता है, कि उनने जो प्रोग्रेस करा है ना, आने वाले पचास साल तक कोई नहीं कर सकता है।
अच्छा, अगर बात की जाए तो विपक्ष महंगाई के मुद्दे पर लगातार गिरता है, रोजगार के मुद्दे पर गिरता है, उसके बारे में क्या कहेंगे?
भैया महंगाई तो ऐसा है, शेर हमने पाला है तो महंगा तो पड़ेगा ना भैया, फिर गधा पालेंगे तो सस्ता पड़ेगा।
ये तो आप
सही बात है कि नहीं बताइए मुझे। शेर हमने पाला है, यानी Modi जी शेर है, तो उसको हमने आगे बढ़ाया तो उसको तो महंगा पड़ेगा थोड़ा, पर गधे लाएंगे तो गधे तो फिर सस्ता पड़ेगा, फिर गधे की सवारी करनी पड़ेगी तुमको। इससे तो बढ़िया है Modi जी को लाए, और इससे भी महंगा होगा तो भी हम Modi जी को ही वोट देंगे ना, उनको ही लाने की इच्छा।
इसी बीच Kejriwal का एक स्टेटमेंट आया जो लगातार यहाँ प्रयास कर रहे हैं कि कुछ सीटें आ जाएं। उन्होंने कहा कि मैं तो जादूगर हूं, मैं तो लोगों के दिल जीतना जानता हूं।
हाँ, नहीं, वो फेल हो जाएंगे पूरी तरह।
क्या कहेंगे इस बारे में?
उनने जो फ्री के जो स्कीमें लगाई है ना कि सौ तीन सौ यूनिट फ्री देंगे, ये देंगे, वो देंगे, तीन सौ यूनिट फ्री कहाँ से लाएगा? उसके घर में से लाएगा? लाएगा कहाँ से? हम लोगों के ऊपर से लाएगा ना। व्यापारियों पे टैक्स डालेगा, किसी और पे टैक्स बढ़ाएगा, किसी को लूटेगा, जो भी करेगा, है ना। लाएगा कहाँ से? उसके घर में तो बिजली पैदा नहीं होती है ना।
जी, क्या नाम है आपका?
बाबू खालोटिया।
आप क्या चाह रहे हैं, किसकी सरकार और क्यों?
भाजपा।
क्यों?
भाजपा, बस भाजपा, वो डंका बजा रहा है भाजपा, दुनिया में डंका बजा रहा है Modi.
आज पुतिन ने भी तारीफ की है Modi जी की।
बस Modi ही चाहिए और कुछ नहीं।
Modi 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 Modi
Modi.
यहाँ पे तो हम बाइट बाइट ले रहे थे और यहाँ पे नारेबाजी शुरू हो गई। जी क्या नाम है आपका?
मिसेस जायसवाल।
किसकी सरकार और क्यों?
मोदी, भाजपा।
क्यों क्यों लेकिन?
अच्छा डेवलपमेंट अच्छा हो रहा उनका इसलिए।
ये आज ये घूमने फिरने के इतना सा जा रहा सब बनाया है तो उन्होंने ही बनाया है ना, ये सब सारे डेवलपमेंट। आज करोड़ों लोग ये सब एंजॉय करने आ रहे हैं। कौन आता था पंद्रह बीस साल पहले, ऐसा कहाँ था कुछ भी, बताइए मुझे। आबू जाना पड़ता था, फिर या तो राजस्थान जाना पड़ता था, कहीं और जाना पड़ता। अभी सब लोग इधर एंजॉय कर रहे हैं।
बाहर से भी काफी टूरिस्ट आ रहे हैं।
हाँ, अरे बाहर से भी आ रहे हैं ना। मेट्रो, हम तो मेट्रो को एंजॉय करके आ रहे हैं, अभी मेट्रो एंजॉय करके आए और अब इधर आए, तो हमको तो बाहर जाने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, सारा इधर ही है। और Gujarat पूरा डेवलप हो जाएगा आने वाले बीस साल में।
जी आपका क्या नाम है, आप क्या कह रहे हैं, किसकी सरकार और क्यों?
सबको मालूम है, पूरे विश्व में मालूम है, किसी को बोलने की जरूरत ही नहीं किसकी सरकार आएगी Gujarat में।
नाम तो बता दीजिए।
नाम एक ही नाम अमर है, नरेंद्र दामोदर दास मोदी, और कुछ भी नहीं। जो छोटे छोटे बच्चे हैं उसको, उसको भी मालूम है कि भाई Gujarat सरकार तो ठीक, भारत में या पूरे विश्व में क्या नाम है, मोदी, मोदी और मोदी, और कुछ भी नहीं।
अच्छा, आप ये इनकी आवाज आई, इधर आ जाइए। कुछ परिवर्तन चाह रहे हैं ये, क्यों चाह रहे हैं परिवर्तन?
परिवर्तन है, इतनी ज़्यादा महंगाई है, पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं, परिवर्तन ही इस बार Congress की सरकार आएगी Gujarat में।
सीएम कैंडिडेट कौन होगा Congress का?
वो जो भी होगा वो, वो Congress.
देखिए देखिए, अभी आप Congress कह रहे थे, अब आप Kejriwal आ गए। आप क्या कहेंगे, अभी अभी यहाँ Congress कह रहे थे, अब ये Kejriwal पे आ गए, Kejriwal बन जाएंगे।
ये जो है ना नए नए जो आ रहे हैं बाहर से, उसका कुछ भी नहीं होने।
महंगाई के मुद्दे पर आ जाइए, उन्होंने महंगाई, वो तो चले गए मेरे ख्याल से, महंगाई का मुद्दा उठा करके गए वो,
महंगाई, महंगाई जिस तरफ से है उस तरफ से जो पब्लिक बढ़ रही है उसके हिसाब से फिर जवाब कौन देगा? वो सस्ता चाहिए तो मोदी कहाँ करे, वो क्या करे, क्या कुछ तो चाहिए ना।
पॉपुलेशन।
इतनी बड़ी पॉपुलेशन बढ़ गई है भारत में।
अच्छा, पुतिन के स्टेटमेंट को कैसे देखते हैं? रूसी राष्ट्रपति, उन्होंने आज जो तारीफ की है मोदी जी की, विश्व स्तर पर, पहले यूएन जनरल असेंबली में मोदी मोदी हुआ, आज वीटो पावर तक देने की बात वो अमेरिका कर रहा है, जो पहले सैंक्शन लगाने की बात कर रहा था भारत पे, इसको कैसे देखते
पहली बात तो पुतिन है क्या मोदी के आगे, ठीक है। पुतिन ने तो आज कहा है ना, पहले मोदी के ऊपर इल्जाम लगा था कि भाई यूनाइटेड यूएसए में एंट्री नहीं होगी, अब पूरे विश्व का जो है वो हैंडलिंग मोदी के हाथ में ही है, समझो। अभी एक दो दिन, एक दो साल जाने दीजिए, फिर देखना मोदी क्या चीज है।
हैं? ठीक है जी सर, आपका क्या नाम है,
रमेश भाई, कुबेर नगर।
कहाँ के रहने वाले हैं, किसकी सरकार चाह रहे हैं और क्यों?
भाजपा सरकार ही चाहिए, भाजपा सरकार का अच्छा काम है, भाजपा सरकार ही बरोबर है। और ये जो महंगाई है, लोगों के खर्चे बढ़ गए हैं, जानबूझ के खर्चे ज़्यादा कर रहे हैं, उसकी वजह से महंगाई है, बाकी कोई महंगाई नहीं है। ये लोग ज़्यादा खर्चे कर रहे हैं, इधर घूमने का उधर घूमने का, उसके लिए लोगों के पास पैसे है, खर्चा होएगा बरोबर है, पर फालतू फालतू खर्चे फालतू खर्चे बहुत करते हैं लोग। भाई घर में चार आदमी है तो चार मोबाइलें चाहिए, चार गाड़ियाँ चाहिए, वो खर्चे फालतू है।
हाँ, पॉपुलेशन के मुद्दे पर जब मैंने सवाल किया तो उस पर लोगों ने कुछ बोला नहीं, कह रहे हैं फिर भी हमारा ध्यान रखिए।
हाँ, मोदी क्या ध्यान करेगा? <clears throat> मोदी ने तो सब ध्यान किया है, पर अभी मोदी का कोई ध्यान नहीं करता है।
अच्छा, एक चीज और, अभी एक स्टेटमेंट आया केजरीवाल का, वो कह रहे हैं मैं जादूगर हूं, लोगों के दिल जीतना जानता हूं। क्या वो जादूगर आपका दिल जीत पाएंगे?
केजरीवाल जो है ना, सबको झाड़ू लगाना सिखाता है बस, और कुछ भी नहीं। भाई तुमको झाड़ू लगाना आता है कि भाई नहीं आता तो आ जाओ इस तरफ, कैसे झाड़ू लगाना है? अरे भाई जो झाड़ू लगाना वो क्या है क्या, पहले वो बात बोलिए आप। सिर्फ बातें करने से कुछ नहीं होता।
अच्छा, एक और आखिरी सवाल, अभी अगर बात की जाए तो गोपाल इटालिया जो उनके नेता हैं, वो तो कह रहे हैं मैं सरदार पटेल का वंशज हूं। पहले जब स्टैचू ऑफ यूनिटी बनाया गया उस टाइम उन्होंने कहा था, अरविंद केजरीवाल ने कहा था जनसभा करके बाकायदा Delhi में कि ये क्यों बनाया स्टैचू, क्यों इस पे पैसा खर्चा किया, किसी और सेगमेंट पे पैसा लगाते।
उसका भी जवाब है, सिसोदिया साहब हैं, सिसोदिया साहब वो बोल रहे हैं कि भाई गांधी जी जेल में गए थे, नेहरू जी जेल में गए थे, अब मैं जा रहा हूँ। तो मैं उसको इतना बता रहा हूँ, वो लोग देश के लिए जा रहे थे, तुम दारू के घोटाले के लिए जा रहे हो।
भगत सिंह का भी नाम उन्होंने लिया, भगत सिंह हैं हम।
समय बताएगा ना, सबको समय बताएगा।
जी सर, क्या नाम है आपका?
दर्शन पारेख, अहमदाबाद।
कहाँ के रहने वाले हैं? किसकी सरकार चाह रहे हैं इस बार?
BJP, Modi sir.
अच्छा, क्यों चाहिए BJP?
Modi है तो मुमकिन है, ये सारा इतना सारा डेवलपमेंट किया है, ये मोदी जी के बगैर मुमकिन नहीं है।
इसको लेके विपक्ष तो आरोप लगाता है क्यों ये ब्रिज बना दिया, क्यों वो स्टैचू बना दिया।
कौन लगाता है आरोप?
aam aadmi party ने उस टाइम कहा था जब स्टैचू ऑफ यूनिटी बना कि क्यों बनाया, क्यों इतना खर्चा किया। आज उन्हीं के नेता गोपाल इटालिया कह रहे हैं मैं तो सरदार पटेल का ही वंशज हूं। कैसे देख रहे हैं?
वो आप ये देख लो, ब्रिज बना दिया, अभी लोग देख लो आप कितने लोग आ रहे हैं, वो प्रूफ है, उसमें कुछ बोलने की जरूरत ही नहीं है। मोदी जी कुछ बोलते हैं नहीं, सीधा काम करके दिखाते हैं, कुछ जवाब देने की जरूरत नहीं।
बाकी सब लोग बोलते हैं मोदी जी सिर्फ काम करते हैं।
जी, क्या नाम है आपका, आप क्या कहें, किसकी सरकार और क्यों?
मोदी, मोदी सरकार ही आएगी और वही आएगी, क्योंकि वही काम करती है, वो दिखता है पब्लिक को और पब्लिक उसको ही वोट देगी। Thank you.
जी, क्या नाम है आपका?
आ, शर्मा जनक राय।
कहाँ के रहने वाले हैं?
मैं इधर अहमदाबाद का ही हूँ।
किसकी सरकार चाह रहे हैं और क्यों?
अरे सरकार तो अभी तो मोदी की आएगी, क्योंकि उन्होंने काम करके दिया है यहाँ पर, अ, बहुत ज़्यादा डेवलप किया है, पूरे इंडिया में डेवलप किया है, अहमदाबाद की बात नहीं है, पूरे इंडिया में सब जगह डेवलप किया है।
मोदी की आएगी।
मैं उनसे सवाल कर रहा था, आपने ही पहले उत्तर दे दिया मोदी जी आए।
साथ में ही है, हम साथ साथ में ही है।
हाँ, मोदी जी आएंगे, मैं आ ही रहा था। क्यों चाहिए मोदी जी?
बस मोदी मोदी और मोदी ही चाहिए, उसका कोई जवाब नहीं है। हाँ, मोदी है तो मुमकिन है।
देखो, केजरीवाल का स्टेटमेंट आया एक,
केजरीवाल आएगा ही नहीं, उसके तो डिपॉजिट भी डूल हो जाएगी।
वो तो कह रहे हैं मैं जादूगर हूं, लोगों के दिल जीतना जानता हूं।
नहीं नहीं, कुछ भी नहीं, वो फेंकता है।
अभी अभी आप देखो पंजाब के, स- पंजाब स्टेट पर जो पहले से जो अ, देवा था उनका जो पैसे का, वो अभी कर्जा ज़्यादा बढ़ गया है।
कर्जा ज्यादा बढ़ गया है।
अभी ऐसे वो केजरीवाल बोल रहे हैं कि हम ये मुफ्त में देंगे, वो मुफ्त में देंगे, लेकिन वो पैसा आएगा कहाँ से? पब्लिक का ही आएगा।
Delhi से आए हो ना, ये जो डेवलपमेंट देख रहे हो आप, आप जो खड़े हो ना यहाँ, आज आज से दस साल पहले यहाँ आप देखो ना, पूरी झोपड़ झपड़ी थी, यहाँ पूरा उन्होंने चेंज कर दिया।
हाँ
जो डेवलपमेंट जो किया है लास्ट ट्वेंटी ईयर्स में, वो मेरे, मेरे ख्याल से वो ही एक बहुत बड़ा है। दूसरा जो अभी हिंदुत्व का भी एक बड़ा मुद्दा है, लेकिन मेरे ख्याल से जो सबसे बड़ा जो कोई रीज़न है मोदी जी को लाने का, तो ये डेवलपमेंट है, Gujarat का डेवलपमेंट। अगर मेरी मेरी राय में मेरे को ये Gujarat अगर अल, अलग एक कोई कंट्री होता ना, तो मेरे ख्याल से वो अमेरिका और इस, उसके साथ में कंपेयर करता होता। इस इतना डेवलपमेंट, इतनी इंडस्ट्रीज,
नहीं, डेवलपमेंट तो है ही, लेकिन बहुत शॉर्ट टाइम में डेवलपमेंट है, शॉर्ट टाइम में डेवलपमेंट है।
शॉर्ट टर्म लास्ट मैं बोला बीस साल में,
और दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जो पॉपुलेशन है उनको कंट्रोल करके इतना डेवलप करना बहुत ही मुश्किल का काम है जो मोदी जी ने किया है।
हाँ बस वही था, वो, वो जो जो डेवलपमेंट हुआ ना, मेरे ख्याल से वो बहुत बड़ा मुद्दा है। और मैं तो देख रहा हूँ जो मोदी जी आज कर रहे हैं ना, पूरे इंडिया में वो कर रहे हैं, जैसे ऐसा नहीं Gujarat में, पूरे इंडिया में जहाँ जाओ वहाँ जाओ।
वैसा एक टाइम ऐसा आएगा कि लोगों को मंदिरों में अगर दर्शन करना है, पूजा पाठ करना है, तो वो स्पेशल इंडिया में ही आएंगे, क्योंकि उतना सारे इंडिया में मंदिर तो डेवलप हो ही रही है, लेकिन उसके साथ साथ उसकी कनेक्टिविटी जो है वो बढ़ रही है, डायरेक्टली डायरेक्ट कनेक्टिविटी हो रही है। तो इंडिया में आके वो लोग ऐसे धर्म का काम या अपने संस्कृति आगे बढ़ा सकते हैं।
अच्छा, विपक्ष विपक्ष एक मुद्दे पर लगातार सवाल उठाता है, वो है महंगाई और रोजगारी। उस मुद्दे पर क्या कहेंगे आप?
रोजगार एक मुद्दा है और महंगाई भी एक मुद्दा है, लेकिन महंगाई ये है, मैं, मैं देखता हूँ पूरे वर्ल्ड वाइड महंगाई है।
जी,
और आप अभी देखो, आप दूसरी यूरोपियन कंट्री में आ, आप अगर देखते हो, हाँ इस्तीफा दे दिया और वहाँ के लोग इतने वो हो गए कि उनको रोड पे आना पड़ा है।
इस्तीफा दे दिया पीएम ने,
मेरे ख्याल से वो इतनी हालत खस्ता अभी नहीं हुई है। पेट्रोल वेट्रोल सब अब उसको कंट्रोल में करके रखा है। अगर ये दूसरे देशों के उसमें जाते तो आज मेरे ख्याल से अपने यहाँ डेढ़ सौ का होना चाहिए पेट्रोल, वो मोदी जी ने अभी नहीं किया है।
सब सब अगर दूसरी कंट्री में हम जाते हैं, जिस जितनी जो पहले से डेवलप कंट्री है, जैसे यूएस है, कनाडा है, जापान है, जर्मनी है, वहाँ पर ऑयल के रेट डबल दुगना हो गए। मतलब जो एक डॉलर का था,
एकदम से महंगाई हमने अमेरिका में भी देखा बढ़ गई है।
हाँ अमेरिका में तो ऑलरेडी, और दूसरी जगह इट, इटली, जापान, जर्मनी, वहाँ तो सरकारें बदल गई है इस महंगाई में। तो अपने यहाँ पर तो ऐसा है कि पेट्रोल इतना महंगा है, जैसे सेवेंटी था, मतलब सत्तर रुपये पेट्रोल था, उसका एक सौ चालीस नहीं हुआ है, सौ रुपया ही हुआ है, नाइन्टी फाइव हुआ है, सौ हुआ, दुगना नहीं हुआ है। तो महंगाई इंडिया में तो कंट्रोल में ही है, लेकिन इतनी तो बढ़ेगी महंगाई।
जी सर, क्या नाम है आपका, कहाँ के रहने वाले हैं?
कमलेश मारड़िया, Gujarat से हम, आ, राजकोट
राज राजकोट से। किसकी सरकार चाह रहे हैं इस बार?
से। इस बार भी हम भाजपा सरकार ही चाह रहे हैं,
अच्छा, क्यों चाह रहे हैं भाजपा सरकार?
क्योंकि ये अच्छा मैनेजमेंट है। महंगाई है लेकिन ये हमारे देश की रक्षा के लिए अच्छी है सरकार है।
यानी कि देश की रक्षा एक अहम मुद्दा है, उसको लेकर आप भाजपा सरकार चाहते हैं।
हाँ हाँ, हम चाहते हैं सॉरी
इसी बीच केजरीवाल का भी एक स्टेटमेंट आया, वो कह रहे हैं मैं तो जादूगर हूं, लोगों के दिल जीतना जानता हूं। क्या दिल जीत पाएंगे लोगों?
ना ना, वो सरासर झूठ है, वो लोगों को बेवकूफ़ बना रहा है।
सरासर झूठ है।
क्या लग रहा है, कुल एक सौ बयासी सीटें हैं, क्या एक अनुमानित आंकड़ा रह सकता है? भाजपा कितना, Congress कितना, aam aadmi party कितना?
एक सौ सत्तर के आसपास रहेगा भाजपा के लिए।
एक सौ बयासी में से एक सौ सत्तर।
हाँ।
लेकिन aam aadmi party ने बोला था बहुमत से तो हम जीतेंगे।
ना ना ना, वो सब एक अलग बात है, वो अपना नजरिया है, लेकिन आजकल जो पब्लिक है ना वो जागरूक है, वो देख रही है। लोगों को अलग अलग स्कीमें बताकर बेवकूफ़ बनाना, आजकल कोई बेवकूफ़ नहीं बनता।
ठीक है, ठीक है, धन्यवाद सर। जी, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सोनू है।
सोनू जी, कहाँ के रहने वाले हैं?
मैं अहमदाबाद का बापू नगर का।
किसकी सरकार चाह रहे हैं?
इस बार aam aadmi party की सरकार चाह रहे हैं।
अच्छा, क्यों चाह रहे हैं aam aadmi party सरकार?
aam aadmi party बिजली है, फिर पानी वगैरह, फिर सबसे मेन मुद्दा पढ़ाई को लेके, स्कूल वगैरह लेके।
जैसे पानी में क्या चाहिए आपको?
पानी में मतलब पानी भी बहुत क्लियरिटी गंदा आ रहा है। कितनी सोसाइटी है जिनको अभी तक क्लियर नहीं हुआ है, गंदा आ रहा है पीने का पानी। हमारे एरिया में ही ले लो, पानी अभी भी गंदा आ रहा है।
साबरमती नदी का आपने पानी देखा होगा, आज आपने यमुना के विजुअल्स देखे, वहां की कैसी हालत है?
नहीं, वहाँ का नहीं देखा।
एक बार आप यमुना के भी विजुअल्स देखिए। 2014-2015 में उन्होंने हर साल ये वादा किया था केजरीवाल ने कि मैं आने वाले पाँच साल में पानी साफ कर दूंगा। आठ साल हो चुके हैं, खैर अभी तक पानी साफ नहीं हुआ यमुना का। फिर भी आप भरोसा करेंगे क्या उन पर?
नहीं नहीं, एक बार चांस देंगे, क्योंकि इतना पं, हम पंजाब वाले से मिलना हमारा होता है, हम ट्रैवल्स में हैं तो हमारे पंजाब वाले आते मिलते हैं, Delhi वाले मिलते हैं, वो बोलते हैं, तारीफ़ करते हैं। और पंजाब में देख लो, फर्स्ट टाइम में वो, वो बन गए, सीएम बन गए, तो कुछ तो देखा होगा ना पंजाब।
आज उनके घर के बाहर हजारों किसान बैठे हैं। उन्होंने कहा था तीस अप्रैल तक मुआवजा सबका वापस दे दूंगा, आज हजारों किसान बैठे हैं उनके घर के बाहर।
नहीं, अभी तो मतलब ऐसा चांसेस लग रहा है कि कुछ तो काम करेंगे। बाकी Modi जी ने भी करा ही है, ऐसा नहीं है, लेकिन बहुत महंगाई महंगाई, फिर बिजली का रहा, हमको तो बिजली बेनिफिट मिलेगा थोड़ा, इसीलिए हम चाहते हैं आवे, और थोड़ा स्कूल का उसका भी प्रोग्राम अच्छा हो जाएगा।